तो हेलो Friends, आज हम बात करने वाले हैं आप किसी भी realme phone को किस तरीके से कर सकते हैं रीसेट। आज हम करेंगे इसके बारे में बात इस वीडियो में। तो फटाफट कर लीजिए वीडियो को लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको आ जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग के अंदर। देख सकते हैं फ़ोन की सेटिंग के अंदर आ गए हैं। सेटिंग के अंदर आने के बाद आपको क्या करना है, स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद नीचे आपको दिखाई दे जाएगा सिस्टम सेटिंग का। सिस्टम सेटिंग के ऑप्शन में आपको जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है। उसके अंदर आपको सबसे नीचे ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा रीसेट, उसके बाद अप बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन आ जाता है। तो बैकअप एंड रीसेट के ऑप्शन में भी सबसे नीचे दिखाई दे रहा होगा रीसेट फ़ोन का ऑप्शन। रीसेट फ़ोन के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। इसके बाद सबसे नीचे ऑप्शन दिखाई दे रहा है इरेज ऑल डेटा, उसके ऊपर दिखाई दे रहा है रीसेट ऑल सेटिंग, उसके ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग। लेकिन हमें हमारी जो है इरेज ऑल डेटा करना है, तो मैंने क्लिक कर दिया इरेज ऑल डेटा पे। इरेज डेटा का ऑप्शन आ गया, इस पर एक बार क्लिक करेंगे। इसके बाद एक बार और ये वेरीफाई होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं दूसरी बार भी इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं क्या होगा, हमारा जो फ़ोन है ये ऑफ हो जाएगा। अब थोड़ा सा वेट करना है, हमें कुछ भी नहीं करना है, ना कोई पावर बटन को एक्टिव करना है, ना कुछ भी किसी बटन को दबाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपने आप ही हमारा फ़ोन जो है एक्टिव होगा। तो मैं फटाफट वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड भी कर देता हूँ और प्रोसेस है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, ये फटाफट देख सकते हैं थोड़ा सा जो है रीसेट जो है हो चुका है, फॉर्मेट जो हो रहा है, इसका जो डेटा वगैरह ये पूरा जो है इरेज हो रहा है। तो इसे हम नीचे रख देते हैं और थोड़ी देर में हमारे जो फ़ोन है ये कंप्लीट रेडी हो जाएगा, तब हम देखेंगे हमारे फ़ोन को, जैसा कि अभी आप देख ही सकते हैं। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं पूरी प्रोसेस को कंप्लीट होने में करीब दो मिनट लग गए हैं। दो मिनट बाद हमारा जो फ़ोन है वो एक्टिव हुआ है और उसके बाद उस बीच में हमने इस फ़ोन को कुछ भी नहीं करा, ऐसे ही रख दिया था। उसके बाद हमें क्या करना है, जैसे ही एक्टिव हो जाएगा हेलो के साइन पर नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद हमें हमारी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद वो हमसे हमारा रीजन यानी कंट्री पूछ रहा है, आप किस कंट्री से बिलोंग करते हैं। तो हम तो इंडिया से बिलोंग करते हैं, आप जिस भी कंट्री से बिलोंग करते हैं आपको वो कंट्री सेलेक्ट कर देनी है। उसके बाद कंटिन्यू वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। फिर कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस आ जाएंगी, आपको उसको एग्री करना पड़ेगा। टर्म्स एंड कंडीशंस पे को मैंने एग्री कर दिया। उसके बाद आप अगर इंटरनेट से कनेक्ट करना चाहते हैं वाईफाई से तो कर सकते हैं। स्किप वाला ऑप्शन भी आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसे इंटरनेट से कनेक्ट कर देते हैं। इंटरनेट से कनेक्ट करने के बाद जैसा कि आप देख सकते हैं नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा कनेक्टिंग का जो है प्रोसेस होगी, थोड़ा सा करना है वेट। इसमें भी कभी कभार ज़्यादा टाइम लग जाता है, कभी कभार काफ़ी फास्ट हो जाता है। ये आपके इंटरनेट पे होता है और कितनी क्या प्रोसेसिंग ले रहा है आपका फ़ोन उस पर। तो हमें करना है थोड़ा सा वेट और देखते हैं कितना टाइम लगता है इसको एक्टिव होने में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं करीब इसमें 30 सेकंड लगे थे इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में। इसके बाद देख सकते हैं कॉपी ऐप्स एंड डेटा वाले सेक्शन पे हमने जो है नोट now पे क्लिक कर दिया है, अभी हमें नहीं करना, ठीक है ना। इसके बाद फिर थोड़ा सा देख सकते हैं चेकिंग वगैरह हो रही है, चेक इन हो रहा है और इसी के साथ देख सकते हैं थोड़ा सा इसमें भी लगेगा टाइम। जैसा कि आप देख सकते हैं आपका चेक इन कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको जीमेल का सेक्शन आ गया, हम इसे स्किप कर देते हैं। आप अभी जीमेल वगैरह ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, स्किप कर दीजिएगा, मैंने भी स्किप कर दिया।
स्किप करने का थोड़ा सा वेट करना है, फिर टर्म्स एंड कंडीशंस आ जाएगी, आपको इसको एक्सेप्ट करना है गूगल की टर्म्स एंड कंडीशंस को। फिर ये ऐप वगैरह है, आप इसमें कुछ ऐप वगैरह इंस्टॉल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे हटा सकते हैं। फिर देख सकते हैं गेटिंग अ फ़ोन रेडी, आपका जो फ़ोन है वो रेडी हो रहा है। और इसके बाद आपका जो रियलमी की अकाउंट होता है आईडी वगैरह बनाने का, उस पर वो बोल रहा है, पर हमें उस पर भी नहीं जाना। नेविगेशन वाला सेक्शन है, हमने नेविगेशन वाला सेक्शन भी चुन लिया है, हमें जो है स्लाइडिंग वाला नहीं चाहिए, हमें बटन्स वाला चाहिए। इसके बाद अनलॉक मेथड यानी फिंगरप्रिंट, फेस लॉक, ये सब आ जाता है, तो हमें इसको भी स्किप कर देना है। फिर रिकमेंडेशन पे आ जाते हैं, ठीक है ना, इसको इनेबल करके हमको एक्टिव कर दिया, डन पे क्लिक कर दिया है। इसके बाद देख सकते हैं welcome to Realme UI, get start पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करना है और हमारा जो फ़ोन है वो जो है स्टार्ट हो जाएगा। और ये जो हमारा फ़ोन है ये पूरी तरीके से एकदम न्यू हो गया है। जैसे ही हमारा फ़ोन आया था, हमने जब परचेस किया था बिल्कुल वैसा फ़ोन काफ़ी हैंग हो रहा था, काफ़ी ज़्यादा इसमें वायरस वगैरह आ रहे थे, काफ़ी फ़ोन भर गया था, तो मैंने इसको क्लीन कर दिया, हमारा जो फ़ोन है वापस नए जैसा हो गया है। तो आप इस तरीके से अपने फ़ोन को रीसेट कर सकते हैं। अगर आपके पास भी रियलमी का मोबाइल फ़ोन है तो आप भी उसे इस तरीके से रीसेट कर सकते हैं और अपने फ़ोन को नीट एंड क्लीन बना सकते हैं। और देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया चल रहा है फ़ोन रीसेट होने के बाद, कोई लेग वगैरह के इश्यूज़ नहीं है। तो हेलो Friends, तो ये वीडियो कैसी लगी आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। बाकी ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइए। वीडियो को कर लीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।